Hey, hello everyone, welcome back to Exam Focus, one of the most awaited sports current affair, January to June, very important for all the state and uh, government examinations जो सेंटर और स्टेट के होते हैं, DS, DSEU का आपका एग्जाम है and lots of exam are coming, so do watch this video till the end. बहुत सारे इंसाइट्स मिलेंगे, स्टैटिक जीके भी इस वीडियो में आपको मिलेगा। सो, मुझे लगता है ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं और थोड़ा यूनिक स्टाइल के क्वेश्चन हैं, यूनिक स्टाइल ऑफ रिप्रेजेंटेशन है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने, अब जो FIFA under 17 women's world cup है उसका, उसकी होस्ट इस बार इंडिया कर रही है, आपको पता होगा। तो कौन से स्टेट में होस्ट हो रहा है ये आपको बताना है। UPSC में इसी तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऑप्शन दिए जाते हैं and then you have the combinations of options. तो इसमें आपको बताना है कौन से स्टेट्स में है। ऑब्वियसली तीन स्टेट्स में होना है ये। सबसे पहले मैं पेन का कलर चूज कर लेता हूँ so that it is easy to indicate. तो पहला इसमें जो ऑप्शन uh, है वो है ओडिशा, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ O D I S H A. दूसरा कौन सा है? महाराष्ट्र, ठीक है। और तीसरा कौन सा है? ऑब्वियसली गोवा। तो ये तीन का कॉम्बिनेशन कौन सा बना रहा है? Option number three. Answer is three. अब आपको यहाँ पे दो तीन और इंपॉर्टेंट बात, ये जो uh, आप देख रहे हैं मैस्कट, यह किसका है? आई बी एच ए इबा का, जो कि क्या है, एक एशियाटिक लाइनस है जो वुमेन पावर को शोकेस कर रहा है। अक्टूबर में ये इवेंट होगा, शायद 11 से 30 अक्टूबर टेंटेटिव डेट है। 16 टीम इसमें पार्टिसिपेट करेगी। सबसे पहला कब हुआ था? 2008 में। कहां पर हुआ था? न्यूजीलैंड में हुआ था। और किसने जीता था? तो इसको जीता था नॉर्थ कोरिया ने। और नॉर्थ कोरिया सबसे ज़्यादा बार जीता भी है। मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स अगर पूछा जाए कभी कि किसने वुमेन्स वर्ल्ड कप जीता है फीफा वाला, तो अंडर 17 के कैटेगरी में, तो वो है नॉर्थ कोरिया। लास्ट इवेंट कहाँ हुआ था? वो हुआ था स्पेन में 2018 में। और उसके बाद 2020 वाला इवेंट हो नहीं पाया था। क्यों? क्योंकि कोविड चल रहा था। तो 2022 में पहली बार इंडिया इसको होस्ट कर रहा है, ठीक है। इंडिया पहली बार पार्टिसिपेट भी करेगा। अब चलते हैं, अच्छा फाइनल कहाँ पर होगा, ये भी एक छोटा सा इंफॉर्मेशन कि डीवाई पाटिल जो स्टेडियम है मुंबई में, वहां पर होना है। Moving to the next question, Azerbaijan Grand Prix के बारे में बात करेंगे। तो अजरबैजान ग्रैंड प्री में ये देखिए जो ड्रेस पहनने जो बैठे हुए हैं, वेरी इंपॉर्टेंट वेरी फेमस, अगर आप फॉलो करते हैं ग्रैंड प्री तो मैक्स वर्स्टेपन जो कि रिप्रेजेंट करते हैं किसको, वेरी सिंपल रेड बुल को। रेड बुल के बहुत ही फेमस ड्राइवर ही हैं और सिर्फ 24 साल के हैं और इन्होंने 24 साल की उम्र में 66 पोडियम्स जीते हैं। तो this is very very impressive. और रेड बुल के लिए तो भाई ये मतलब सितारा है एक। और चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ज़्यादा बहुत सारे क्वेश्चन है इसलिए जल्दी जल्दी हम लोग मूव करेंगे थोड़ा। तो French Open very very important, French Open कौन जीता इस बार? तो French Open इस बार जीता है वन एंड ओनली आपके राफेल नडाल, और इनका ये चौदहवां टाइटल था French Open का। तो फ्रेंच जो राफेल नडाल हैं उनका फोर्टीन टाइटल आपको याद रहेगा। देखिए दो तीन ही ऑप्शन होते हैं, जोकोविक होते हैं, राफेल नडाल होते हैं और फेडरर होते हैं, ठीक है। तो उनमें से आपको याद रखना है भाई राफेल नडाल को। सेकंड, इन्होंने हराया किसको, ये भी पूछ लिया जाता है कहाँ से हैं, कई बार डिस्कस किया हमने, ये स्पेन से आते हैं। और किसको हराया तो कैस्पर रुड को हराया, जो कहाँ से आते हैं, नॉर्वे से आते हैं। तो ये दो चीज़ तो आपको बिल्कुल याद होना चाहिए कि सिंगल्स वाला जो टाइटल होता है वही पूछा जाता है ज़्यादातर, डबल्स वाले नहीं होते। डबल्स वाले में अगर इंडियन कोई है तो इंपॉर्टेंट होता है, तो ऐसे तो नहीं पूछते हैं। तो अब चलते हैं सीधा विमेंस में। अच्छा, इसका इवेंट कहाँ था? ये पेरिस में होता है, रोनाल्ड ग्रॉस में। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जल्दी जल्दी चलेंगे ना। Who is the French Open winner under singles category of women? तो वुमेन वाले कैटेगरी में अगर आंसर पूछा जाए तो इट इज ईगा सिवातिक। अब मैंने शायद इसका इनका नाम ठीक से प्रोनाउंस किया है, लेकिन ये ईगा आपको याद रखना है, ठीक है ना। ईगा सिवातिक आती है पोलैंड से, P O L A N D। और इन्होंने किसको हराया? कई बार रनर अप का ही पूछ लेते हैं किसको हराया, तो यूएस की हैं कोको गॉफ, और इनको हराया था ईगा ने। अब मूव करते हैं नेक्स्ट की तरफ। ओके, हाँ यार, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना, इतना मेहनत करके मैंने वीडियो बनाया तो मुझे मेरे एंटिसिपेशन है कि आप जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब करोगे। चलो, तो मोनाको F1 Grand Prix 2022 के विनर कौन है? ये फरारी को रिप्रेजेंट करते हैं, इनका नाम है सर्गियो पेरेज, ठीक है। मैक्सिको से आते हैं ये, M A X I C O, ठीक है। और पहले मैक्सिको के प्लेयर भी बन गए इस मोनाको F1 Grand Prix जीतने वाले, तो इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है। और जो अमेरिकन कंट्री है, नॉर्थ अमेरिका के साइड से कोई नहीं जीता था, गिलियास फेनेसवेन ने 1981 में जीता था। So this question becomes important. Now, who among the following won Reykjavik Open tournament held in Iceland? तो एक अभी रिसेंटली हमने एक शॉर्ट करंट अफेयर शेयर किया था, किसके बारे में? रमेश बाबू प्रज्ञानंदा के बारे में, और रिक्जाविक ओपन उन्होंने जीता है। इसके पहले अभी हमने डिस्कस आपको ये भी करके बताया था कि फरवरी में और मई में इन्होंने मैग्नस कार्लसन को बैक टू बैक हराया, दो बार तीन महीने में हराने वाले मैग्नस कार्लसन को पहले खिलाड़ी बन गए वर्ल्ड के। तो बहुत कम उम्र में रमेश बाबू प्रज्ञानंदा ने बहुत सारे कंट्री का टूर किया है और बहुत सारे टूर्नामेंट्स जीते भी हैं। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसका हाँ वेन्यू एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो सकता है, Reykjavik open obviously Reykjavik Iceland में है, तो ये हो गया Iceland. Moving to the next question, India defeated which country to lift its first ever Thomas Cup? ये क्वेश्चन पक्का आपको एग्जाम में दिखने वाला है अगले चार महीने के अंदर, जो भी एग्जाम है रट लो इस क्वेश्चन को, थॉमस कप से रिलेटेड क्वेश्चन आने वाला है। तो इसका आंसर है ऑब्वियसली इंडिया। इंडिया ने हराया किसको? तो इंडिया ने हराया इंडोनेशिया को, बहुत बुरी तरीके से हराया थ्री जीरो से। और इंडियन टीम का ये पहला थॉमस कप टाइटल है। ऑर्गेनाइज कहाँ हुआ था? तो ऑब्वियसली मैं टीम झंडा के ऊपर लिख देता हूँ, इंडिया के बैंकॉक के ऊपर हुआ था, ठीक है।
थोड़ा सा पेन यहाँ पर कलर जो है वो मैच नहीं करा, बट कोई बात नहीं। और देखिए बहुत जो लक्ष्य सेन है, किदाम्बी श्रीकांत हैं, इंडिया के डबल पेयर में मतलब काफ़ी अच्छा खेले हैं वो लोग। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थॉमस कप, ओके ये क्वेश्चन रिपीट हो गया आई थिंक, तो ये सेकंड वे ऑफ रिप्रेजेंटेशन है, लेकिन यहाँ पर आपको याद रखना है कौन जीता है। ऑब्वियसली हमारी इंडिया जीती, किसको हराई? तो इंडोनेशिया को हराई, कितने से? थ्री जीरो से। और इसका और वेन्यू क्या था? बैंकॉक था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 2022 IBS जो बॉक्सिंग चैंपियनशिप है उसमें गोल्ड विनर जीती इंडिया की Nikhat Zareen. Very important question, ये क्वेश्चन भी श्योर शॉट समझो किसी ना किसी एग्जाम में आपको आना है, तो ये बिल्कुल याद रखो। निखत जरीन जो है क्या जीती हैं? आईबीएस इंटर, आईबीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेशनल बॉक्सिंग जो एसोसिएशन होता है उसको बोलते हैं। और उसमें जो निखत जरीन है वो नंबर वन यानी कि गोल्ड मेडल जीता है। इन्होंने किसको हराया है? इंपॉर्टेंट पार्ट, तो इन्होंने हराया है थाईलैंड की जिटपोंग जाटामास को, ठीक है, ये याद रखना। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जिट P O N G J A T A M A S, ठीक है, आपको ये जे यू टी ए होता है, जितामस। पाँच जीरो से हराया, बहुत खतरनाक जीत इन्होंने हासिल करी। इसका वेन्यू था Turkey, T U R K U, Turkey के एंटालिया में हुआ था ये। और ये पांचवी वुमेन बन गई हैं इंडिया के लिए जिन्होंने जीता after Mary Kom, Sarita Devi, Jenny R L और लेखा केसी के बाद पांचवी इंडियन, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। उबेर कप से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उबेर कप के विनर इस बार कौन है? तो इस बार के उबेर कप के चैंपियन है साउथ कोरिया। साउथ कोरिया ने किसको हराया? They defeated China. तो इन्होंने हराया चाइना को, ठीक है। चाइना सेकंड पे रही और नॉर्थ साउथ कोरिया। अब देखिए जो साउथ कोरिया जो है फर्स्ट टाइम जीता है उबेर कप, तो इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पिछले बारह साल में इनकी पहली जीत है। और अब चलते हैं, हाँ, इन्होंने मतलब इंडिया पाँच जीरो से जो है डेनमार्क से, मतलब जब मैचेस चल रहे थे तो इंडिया को पाँच जीरो से इन्होंने हराया था, तब जाके ये क्वालिफाई किए थे। देन उन्होंने डेनमार्क को हराया, फिर जापान को हराया सेमीफाइनल्स में आने के लिए। तो वो जो क्वालिफायर मैच था उसमें इंडिया को हराया था और फिर डेनमार्क को हराया एंड देन जापान को सेमीफाइनल्स में हराया। Then they got into the finals with China. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। स्विस ओपन 2022 वेरी इंपॉर्टेंट, और ये फोटो देखकर तो आप समझ ही गए होंगे स्विस ओपन कौन जीता 2022 का, तो it is won by PV Sindhu, S I N D H U. और इन्होंने किसको हराया? तो थाईलैंड की ओंग बाम प्रुघम को हराया। नाम बहुत लंबा सा है इसलिए बस मैं थाईलैंड की ओग बागरुम्पम को हराया था। और ये हुआ कहाँ पर? बसेल में। बसेल कहाँ पर है? This is in Switzerland, ठीक है। स्विस ओपन ऑब्वियसली स्विट्जरलैंड में ही होता है, तो बसेल इज द लोकेशन। इन्होंने 2021 में आ, मतलब जो कैरोलिना कैरोलिना मारिन थी वो हराई थी पीवी सिंधु को लास्ट ईयर, और 2011-12 में साइना नेहवाल ने जीता था। इसी से आपको याद होना ये चीज़, एक और क्वेश्चन यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ आंसर कि जो सैयद मोदी इंडिया टूर्नामेंट था उसमें भी पीवी सिंधु जीती थी, तो ये भी एक यहाँ पर क्वेश्चन मैं कवर कर ले रहा हूँ। सैयद मोदी इंडिया इंटरनेशनल, इसका आंसर भी है पीवी सिंधु, ठीक है। और सिंगल बैडमिंटन कैटेगरी में इन्होंने मालविका बंसोद को हराया था, ठीक है। Malvika M A L V I K A Bansod, B A N S O D, इसको हराया था उन्होंने, लखनऊ वेन्यू रहा था। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Okay, India's India played its thousandth ODI match against which country? Recently India West Indies के साथ खेलते हुए अपना हजारवां मैच पूरा किया। ये बता दूं ओडीआई में खेलते हुए इंडिया का सबसे ज़्यादा मैच वर्ल्ड में, मतलब किसी कंट्री ने सबसे ज़्यादा या थाउजेंड मैच कंप्लीट किया है वो है इंडिया, फर्स्ट पे आता है। अभी तक किसी भी कंट्री ने थाउजेंड मैचेस नहीं खेले हैं और इंडिया इस हज़ार मैच में करीब 519 मैच जीता है, 51.9% या 52% आप कह लें इंडिया की विनिंग रेट रही है। सेकंड जो कंट्री है जिस जिसने सबसे ज़्यादा मैचेस खेले हैं वह है ऑस्ट्रेलिया, और उसके जो टोटल मैचेस हैं वो हैं नाइन नाइन फिफ्टी एट। और उसके बाद जो कंट्री आती है वो है पाकिस्तान, करीब 915-20 के आसपास उनके मैचेस हैं। Moving to the next question, Australian Open 2022 men's single title winner, तो कौन है Australian Open? तो again this is Rafael Nadal. तो आपको दो आंसर तो यार यहाँ पे सीधा सीधा, एक तो आपका French Open हो गया और एक हो गया आपका Australian Open, दोनों में कौन जीता है? राफेल नडाल। और राफेल नडाल का ये ट्वेंटी फर्स्ट, इसी को जीतने के साथ इनका twenty first grand slam title हो गया, जो कि अब तक सबसे ज़्यादा है किसी भी प्लेयर का। और फर्स्ट प्लेयर बन गए ये, अभी 20-20 पर है फेडरर जोकोविक, तो उसके भी ऊपर चले गए Rafael Nadal, twenty first grand slam title after winning the Australian Open. Now Roger Federer of Switzerland और वही जोकोविक जो मैं बोल रहा था, 20 टाइटल उनके हैं। और इन्होंने हराया किसको, ये आपको जानना जरूरी है, डैनियल मेंडवेडेव को, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Okay, Sadia Tariq recently won gold medal at junior tournament which which was held at Moscow. आपको दे रखा है लोकेशन मॉस्को है। With which game is associated with, किस गेम से वो एसोसिएटेड है, थोड़ा सा यहाँ पर विथ विथ दो बार आ गया, सॉरी फॉर दैट। लेकिन ये जो गेम से एसोसिएटेड है वो इंपॉर्टेंट है जानना, और इसका आंसर है wushu. Wushu is a kind of martial art, Chinese martial art का फॉर्म है, और इसको मॉस्को में ऑर्गेनाइज किया गया था। कश्मीर से आती हैं सादिया तारिक, इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे कश्मीर से कोई बंदा जाकर आ, मतलब मॉस्को में टाइटल जीत रहा है, वो भी gold medal. This is very very good thing क्योंकि वहाँ पे sports प्रमोट हो रहा है। And this questions become important because wushu is a very unique kind of martial arts which is a Chinese form martial art जिसमें इंडिया को ज़्यादा मेडल मिले नहीं है। तो ये क्वेश्चन का आंसर है वुशु। जो लास्ट ऑप्शन है उस वो भी रिपीट हो गया है वुशु से। So moving to the next question, now which state won Khelo India Youth Games और uh, 2021 टाइटल? तो देखिए हरियाणा ही इस गेम का होस्ट भी रहा है और हरियाणा को सबसे ज़्यादा मेडल्स भी मिले हैं, तो आंसर इज हरियाणा। अभी बात करें मेडल्स की तो हरियाणा को 52 गोल्ड्स मिले हैं, मैं यहाँ लिख देता हूँ 52 गोल्ड्स मिले हैं। सेकंड जो स्टेट था उस वो है महाराष्ट्र, जिसको 45 I am sorry 45 golds मिले हैं, ठीक है, 45 गोल्ड। और उसके बाद जो स्टेट है वो है कर्नाटका, जिसको 22 गोल्ड मिले हैं। अब जो टीम साइज की बात करें तो सबसे ज़्यादा टीम बड़ी भी थी, करीब 390 से ऊपर की जो टीम गई थी वो हरियाणा की टीम थी। हरियाणा के जो पार्टिसिपेंट्स सबसे ज़्यादा थे, फिर महाराष्ट्र के थे। तो टोटल ओवरऑल देखें तो ये जो Khelo India Youth Game का 2021 का जो टाइटल है वो हरियाणा के नाम रहा है। Moving to the next question, okay, so which team won under 19 cricket world cup? तो अंडर 19 Cricket वर्ल्ड कप जीता है इस बार फिर से इंडिया ने, और इंडिया की रही under 19 world cup. Now India ने किस कंट्री को डिफीट किया है तो वो इंपॉर्टेंट है, इंडिया ने डिफीट किया है इंग्लैंड को। सेकंड बात कि ये कहाँ पर हुआ था, तो ये वेस्ट इंडीज में हुआ है, एंटीगोवा में, सर विवियन रिचर्ड्स स्टेडियम में फाइनल खेला गया। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ N T G U A, Antigua West Indies. और यश धुल पहल पांचवें कैप्टन बन गए इंडिया के आफ्टर मोहम्मद कैफ, विराट कोहली, उन्मुक्त चंद और पृथ्वी शॉ के बाद, जिन्होंने अंडर 19 वर्ल्ड कप को लेकर आया इंडिया में, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Italian Open के बारे में बात करेंगे तो आपको दिख रहा है जोकोविक, खुशी का चेहरा, Italian Open जीते हैं इस बार कौन मेंस कैटेगरी में? नोवाक जोकोविक। कहाँ से आते हैं? ऑब्वियसली वेरी सिंपल, सर्बिया से, कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं। तो दो आज नाम राफेल नडाल, नोवाक जोकोविक आपको याद रखना है। और Italian Open किसको हराया, तो स्टेफनोस सिसिपास को हराया इन्होंने, और seventy ninth edition of Italian Open ये था, ठीक है, सेवेंटी नाइन्थ एडिशन। वेन्यू कहाँ था? इटली में, तो ऑब्वियसली रोम इसका वेन्यू होगा। और अब हाँ, एक चीज़ और की जो स्टेफनोस सिसिपास हैं वो कहाँ से आते हैं? ग्रीस से आते हैं, ये भी मैं लिख देता हूँ, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है उनका लोकेशन। अब चलते हैं next. Okay, ICC women's cricket world cup 2022 winner is, तो ऑस्ट्रेलिया ने बीट किया इंग्लैंड को, फाइनल हुआ था ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड में और ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को बीट किया 71 रन से। मैं ऊपर लिख देता हूँ ब्लैक वाले पोर्शन में 71 रन से। और जो सेवेंथ वुमेन वर्ल्ड कप रहा है ये ऑस्ट्रेलिया का, 71 रन से हराया और सेवेंथ वुमेन वर्ल्ड कप अब तक का सबसे ज़्यादा जो वर्ल्ड कप है किसने जीता है वुमेन्स कैटेगरी में, तो ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। और इसका वेन्यू था वो कहाँ था, न्यूजीलैंड में हो रहा था ये final, New Z Z A L A N D, okay. और player of the tournament Alyssa Healy को मिला है। और ट्वेल्थ एडिशन था ये Cricket वर्ल्ड कप का, वुमेन्स ICC WorldCup का। सात बार तो उसमें और अकेले ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Men's hockey Asia cup winner is, तो आपको इंडिया एक जीरो से जापान को हराता दिख रहा है, लेकिन ये सही नहीं है। इंडिया को मिला है, यहाँ पर लिख देता हूँ ब्रॉन्ज मेडल इस गेम में। तो ब्रॉन्ज मेडल में इंडिया ने जीता, लेकिन जो गोल्ड मेडलिस्ट है वो कौन है, वो है South Korea. Answer is South Korea. इन्होंने किसको हराया? इन्होंने हराया मलेशिया को। मलेशिया को हराया टू वन से आई गेस, और जो गोल्ड मेडल है वो अपने नाम किया। ठीक है, वेन्यू इसका कहाँ पर था? Jakarta. Jakarta is in Indonesia. ठीक है, इंडिया को मिला था ब्रॉन्ज जापान को हरा के। Now which country hosted winter Olympic games 2022? तो ये विंटर ओलंपिक्स गेम होस्ट किया गया चाइना के द्वारा, और 15 कैटेगरीज में 109 इवेंट ऑर्गेनाइज किए गए थे। और नॉर्वे टॉप किया मेडल टैली में, नॉर्वे को मिले, मैं यहाँ ब्लैक वाले पोर्शन पे लिखता हूँ शायद थोड़ा सा ज़्यादा दिखेगा इस तरफ, नॉर्वे को मिले कितने, तो टोटल 37 मेडल्स, ठीक है, जिसमें तो 16 गोल्ड लिया था नॉर्वे ने। और जर्मनी 27 मेडल के साथ सेकंड पे फिनिश किया। इंडिया इस बार पार्टिसिपेट किया था, सिर्फ एक ही कश्मीर से हमारे एल्पाइन जो स्कायर थे वो पार्टिसिपेट किए, जिनका नाम था आरिफ खान। ये क्वेश्चन हो सकता है, आरिफ खान किसने पार्टिसिपेट किया था विंटर विंटर ओलंपिक गेम्स 2022 में, तो ये थे आरिफ खान। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो keep watching guys, I hope ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्प करेंगे। आने वाला जो वीडियो होगा मैं स्पोर्ट्स के कुछ और क्वेश्चन जरूर करूंगा, गवर्नमेंट स्कीम पे मैं सबसे पहले क्वेश्चन लाऊंगा और स्टेट करंट अफेयर्स को भी लॉन्च करता रहूंगा। So keep watching Exam Focus, till then good bye, have a good day.